हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपके फ़ोन में एक ऑप्शन होता है रिमेंबर सिम प्रेफरेंसेस। तो बेसिकली ये होता क्या है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर जाने के लिए सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग्स पे जाएं और SIM card and mobile network के ऑप्शन पर आ जाएं। स्क्रॉल कर लें नीचे, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है रिमेंबर सिम प्रेफरेंसेस। आपके फ़ोन में अगर दो सिम कार्ड लगे हैं तो आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा। बेसिकली इसका मतलब होता क्या है, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर जब भी आप किसी को कॉल करते हैं, ठीक है, अब दोबारा किसी, किसी को आपने कॉल किया तो आपको सेलेक्ट नहीं करना, से कॉल करना है, ऑटोमेटिक खुद ही सिम कार्ड पता लगा लेगा कि लास्ट टाइम आपने जो भी सिम कार्ड से कॉल किए हैं उसी कॉल से वो, उसी सिम कार्ड से वो कॉल कर देगा। आपको बार-बार सिम कार्ड सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। हो सकता है आप समझ गए होंगे।